Hello friends, this is Hitesh and welcome to special notes. इस वीडियो सेगमेंट में हम बात करने वाले हैं environmental studies के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपको सभी एग्जाम्स में काम आ सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन स्थानिक प्रजातियों के बारे में सच है? ऑप्शन है, वे विशेष रूप से एक विशिष्ट आवास में पाए जाते हैं। तो ये कथन भी सही है कि जो स्थानिक प्रजाति हैं वो विशेष रूप से एक विशिष्ट आवास में पाए जाते हैं। दूसरा है, स्थानिक प्रजातियां कभी लुप्त प्राय नहीं हो सकती, ऐसा तो नहीं हो सकता, कहना गलत है। वे केवल चिड़ियाघर और वनस्पति उद्यान में ही पाए जाते हैं, ये कहना भी गलत है। वे अपने आवास के विनाश से प्रभावित नहीं हैं, ये भी गलत है। तो अपना जो पहला ऑप्शन है ये यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा कि जो स्थानिक प्रजाति हैं वो एक विशेष रूप से एक विशिष्ट आवास में ही पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस नहीं है? ऑप्शन है methane, carbon dioxide, carbon monoxide या फिर अमोनिया। तो दोस्तों जो अमोनिया है वो ग्रीन हाउस गैस नहीं है, बाकी सभी ग्रीन हाउस गैसें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा जीवाणु रोग नहीं है? ऑप्शन है हैजा, तपेदिक, एंथ्रेक्स, इन्फ्लुएंजा। तो दोस्तों जो इन्फ्लुएंजा है वो जीवाणु जनित रोग नहीं है। ऑप्शन फोर यहाँ पे सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, जल विद्युत संयंत्र में ऑप्शन है संचित जल की स्थितिज ऊर्जा विद्युत में रूपांतरित हो जाती है, ये बात तो सही है। आगे देखते हैं, विद्युत जल की गतिज ऊर्जा स्थिति जल में परिवर्तित हो जाती है, जल से विद्युत निष्कर्ष की जाती है, ऐसा भी नहीं है। विद्युत प्राप्त करने के लिए जल को भाप में रूपांतरित किया जाता है, ऐसा भी नहीं है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट है वो यहाँ पे सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसी उच्चतर पोषी स्तर के जीव जो निम्नतर पोषी स्तर के अंतर्गत आने वाले अनेक प्रकार के जीवों से अपना भरण पोषण प्राप्त करते हैं, क्या बनाते हैं? ऑप्शन है आहार जाल, पारिस्थितिकी पिरामिड, पारितंत्र, आहार श्रृंखला। तो आहार जाल ये बनाते हैं, सही बात है। अगला क्वेश्चन देखेंगे अपन, यहाँ दिए गए कथनों में से उन कथनों को चुनिए जो दीर्घोपयोगी विकास की संकल्पना का सही वर्णन करते हैं। देखिए, पर्यावरण को कम से कम क्षति पहुंचाएं बिना योजना बद्ध वृद्धि, ये बात सही है कि पर्यावरण को कम से कम नुकसान पहुंचाया जाए तभी दीर्घोपयोगी विकास होगा। अगला है, पर्यावरण में होने वाली क्षति की सीमा की चिंता किए बिना वृद्धि, तो ये कहना गलत है। पर्यावरण का संरक्षण करने के लिए सभी विकास कार्यों को रोक देना, तो ये भी पॉसिबल नहीं है। ऐसी वृद्धि जो सभी प्राण पणधारियों को मान्य हो, तो ये भी सही है, यानी अपने पास पहला और चौथा ऑप्शन सही है। अब देखते हैं पहला और चौथा सही है ऑप्शन नंबर एक में, तो ये अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिमलीपाल बायोस्फीयर भंडार कहाँ स्थित है? ओडिशा, अरुणाचल प्रदेश, मध्य प्रदेश या फिर छत्तीसगढ़? तो ये स्थित है दोस्तों ओडिशा में। ऑप्शन वन इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, 2011 की जनगणना के अनुसार पुरुषों की जनसंख्या भारत है, यानी भारत में पुरुषों की जनसंख्या कितनी है? तो दोस्तों जो 2011 की जनगणना हुई थी उसके अनुसार इक्यावन पॉइंट पाँच चार परसेंट पुरुष भारत में हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व वन्य जीवन दिवस कब मनाया जाता है? 6 अक्टूबर, 12 नवंबर, 14 नवंबर या फिर 18 अक्टूबर? तो दोस्तों विश्व वन्य जीव दिवस जो है वो मनाया जाता है अपना 6 अक्टूबर को। ऑप्शन फर्स्ट यहाँ सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जो 2015 की जोहान्सबर्ग घोषणा किससे संबंधित थी? ऑप्शन है C O T, C O two उत्सर्जन घटाना, ओजोन रिक्ति घटाना, ये सभी, या फिर दुनिया की कम हुई मत्स्य पालन बहाल करना। तो दोस्तों जो 2015 जोहान्सबर्ग घोषणा थी वो थी दुनिया की जो कम हुई मत्स्य पालन है उसको वापस से बहाल करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय बाघ बाघ संरक्षण प्राधिकरण की स्थापना हुई थी। ऑप्शन है दिसंबर 2005, नवंबर 2007, अक्टूबर 2003 या फिर जनवरी 2002। तो इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों दिसंबर 2005 में, यानी ऑप्शन फर्स्ट इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, भारत की नौवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य ध्यान था। ऑप्शन है न्याय और इक्विटी के साथ विकास, भारत की प्रति व्यक्ति आय दोगुनी करना, तेजी से और अधिक समावेशी विकास या फिर आत्मनिर्भर अर्थव्यवस्था की स्थापना। तो दोस्तों नवी पंचवर्षीय योजना का जो मुख्य ध्यान था वो था न्याय और इक्विटी के साथ विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एस ए सी ई पी का पूरा नाम क्या है? ऑप्शन है South Asia cooperative environment programme. बिल्कुल सही है, पहला ही ऑप्शन इसका सही है। एस ए सी पी का पूरा नाम है South Asia cooperative environment programme. Next question देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, डांदेली वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? ऑप्शन है जम्मू कश्मीर, गोवा, केरल, कर्नाटक। तो डांदेली जो है वो वन्यजीव अभ्यारण्य कर्नाटक में स्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, सितंबर 2018 तक ब्रिक्स देशों में मानव विकास सूचकांक की में भारत की रैंक क्या है? ऑप्शन है दूसरी, तीसरी, चौथी या फिर पांचवी। तो भारत की रैंक है दोस्तों पांचवी, ऑप्शन यानी कि फोर यहाँ सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास, वर्तमान के केरल में एझावाओ वो की एक निम्न मानी जाने वाली जाति के गुरु हैं ने एक जाति में सभी लोगों की एकता के आदर्शों की घोषणा की है। ऑप्शन है वीरशैलिंगम पंतलू, रामस्वामी नायक, श्री नारायण गुरु या फिर घासीदास। तो श्री नारायण गुरु इनके गुरु हैं। ऑप्शन थ्री इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्म जल के झरने डैश से प्राप्त ताप ऊर्जा के परिणाम स्वरूप बनते हैं। ऑप्शन है भूतापीय ऊर्जा, सौर ऊर्जा, ज्वारीय ऊर्जा या फिर पवन ऊर्जा। तो दोस्तों ये भूतापीय ऊर्जा के परिणाम स्वरूप बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, संसार में प्रचलित रोपण कृषि की सही विशेषता का चयन निम्नलिखित में से कीजिए। ऑप्शन है, इस प्रकार की कृषि में भूमि का गहन उपयोग करने के लिए कृषक अपने पूरे परिवार के साथ लगा रहता है। यह कृषि मध्य अक्षांशों के आंतरिक अर्ध शुष्क क्षेत्रों में की जाती है। यह इसमें प्रति एकड़ उपज कम होती है या फिर यह वाणिज्यिक प्रकार की कृषि है जो विस्तृत क्षेत्रों पर की जाती है। तो ये बात सही है, जो रोपड़ कृषि है वो वाणिज्यिक प्रकार की कृषि है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मौलिक अधिकारों के विषय में निम्नलिखित दो कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन है, भारत के संविधान में दिए गए सभी मौलिक अधिकार न्यायालय में बाध्यकारी हैं। ये बात सही है, बिल्कुल सही है। दूसरा है, शोषण के विरुद्ध अधिकार नागरिक को उच्च स्तर के न्यायालय में जाने के लिए अनुमति प्रदान करता है यदि वह समझता है कि निचले स्तर के न्यायालय द्वारा दिया गया निर्णय अन्यायपूर्ण है। तो ये बात भी सही है, यानी दोनों ही जो कथन है वो सही है। अब ऑप्शंस देखते हैं, ए और बी दोनों गलत है, ए सही बी गलत, ए गलत बी सही, ए और बी दोनों सही। तो ऑप्शन जो फोर है ये अपना सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित चित्र शैलियों में से किसमें भारत को एक अनूठे भूप्रदेश के रूप में चित्रित किया जाता था जिसकी ब्रिटिश कलाकार सैलानियों को पड़ताल करनी थी? ऑप्शन है भित्ति चित्र चित्रशैली, मनोहारी भूदृश्य चित्रशैली, खरा चित्रशैली या रूप चित्रकारी चित्रशैली।
तो इसका सही आंसर होगा दोस्तों मनोहारी भूदृश्य चित्र शैली। ऑप्शन टू यहाँ करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस वीडियो सेगमेंट में दोस्तों इतने ही क्वेश्चंस। उम्मीद करता हूँ आपको क्वेश्चंस पसंद आए होंगे और आपको कहीं ना कहीं ज़रूर काम आए होंगे। तो दोस्तों मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।